अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम chapter number eight aliphatic hydrocarbons में Alkynes की प्रेपरेशन मज़ीद स्टडी करेंगे। प्रीवियस लेक्चर के अंदर आपने Alkynes की प्रेपरेशन स्टडी की कि किस तरह जनरल मेथड्स को अप्लाई करके हम Alkynes की क्लास को जनरेट कर सकते हैं, और उसमें आपने जो मेथड्स पढ़े थे वो लेबॉर्ट्री मेथड थे। तीन मेथड हमने स्टडी किए थे और उसमें पहला मेथड था डीहाइड्रोहेलोजिनेशन, सेकंड था डीहेलोजिनेशन ऑफ टेट्राहेलाइड्स और थर्ड आपने कोब्स इलेक्ट्रोलाइटिक मेथड को अडॉप्ट किया था, जिसमें आपने पढ़ा था कि electrolysis of salts of unsaturated dicarboxylic acid का इस्तेमाल करके हम Alkynes की क्लास को जनरेट कर सकते हैं। आज हम देखेंगे मज़ीद किस तरीके से अल्काइन की क्लास को जनरेट किया जा सकता है। उसमें एक बड़ा ही ख़ास किस्म का आपके पास मेथड है ऑफ प्रेपरेशन ऑफ अल्काइन, और ये इंडस्ट्रियल प्रेपरेशन है और ये शॉर्ट क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। इंडस्ट्रियल प्रेपरेशन ऑफ इथाइन। अगर हम इंडस्ट्रियल स्केल की बात करें, on industrial scale ethyne is prepared by the reaction of calcium carbide, जिसका फार्मूला है C A C two with water. यानी आपके पास इंडस्ट्रियल लेवल पर, कमर्शियल लेवल पर जो इथाइन है उसे कैसे प्रिपेयर किया जाता है, आ, दो चीज़ों के रिएक्शन से, वाटर के और कैल्शियम कार्बाइड के। अब कैल्शियम कार्बाइड डायरेक्ट तो प्रोड्यूस आपके पास नहीं होता, पहले इसकी प्रोडक्शन हम स्टडी करेंगे कि ये कैसे बनता है, then ये वाटर के साथ रिएक्ट करेगा और हमें मुतल्लिका इथाइन बना कर देगा। तो कैल्शियम कार्बाइड का रिएक्शन अगर फॉलो करें तो उसकी प्रेपरेशन कैसे होती है, it is prepared by heating lime, जिसे आप आपके पास कैल्शियम ऑक्साइड भी कहते हैं, सी ए ओ, एंड कोक, ये कार्बन की सॉलिड फॉर्म है, कोयले की सॉलिड फॉर्म है, आपने चैप्टर सेवन में डिटेल में स्टडी किया था। तो कोक इसे कार्बन से इंडिकेट किया जाएगा at very high temperature in an electric furnace. तो एक इलेक्ट्रिक फर्नेस में, एक भट्टे में लाइम और कोक का रिएक्शन होता है, जिसके नतीजे में कैल्शियम कार्बाइड डेवलप होती है और कैल्शियम कार्बाइड को फिर मजीद वाटर के साथ ट्रीट करवाकर इथाइन प्रोड्यूस की जाती है। तो ये इंडस्ट्रियल यानी कमर्शियल स्केल में इसकी बहुत इंपॉर्टेंस है। तो इसका रिएक्शन अगर हम देखें तो ये आपके पास कैल्शियम ऑक्साइड जिसे लाइम हम कहते हैं, इसका रिएक्शन होगा आपके पास थ्री कार्बन, ये कोक की फॉर्म है, इसके साथ ये रिएक्ट करेगी इलेक्ट्रिक फर्नेस के अंदर और टेम्परेचर देंगे 2000 डिग्री सेंटीग्रेड के लगभग। तो ये दोनों कंबाइन करके कैल्शियम कार्बाइड बनाएंगे, C A C two plus carbon dioxide का मॉलिक्यूल जनरेट होगा। ये जो कैल्शियम कार्बाइड है ये फर्दर आगे वाटर के साथ ट्रीट की जाती है ताकि इथाइन बनाई जा सके। अब कैल्शियम कार्बाइड को आप ओपन करें तो आपको ये सिचुएशन नज़र आ रही है जिसमें एक कैल्शियम है और उसके साथ दो कार्बन अटैच हैं जो कि सी ए सी टू की फॉर्म दे रही हैं और कार्बन और कार्बन के दरमियान ट्रिपल बॉन्ड है। तो ये कैल्शियम कार्बाइड जब पानी के दो मॉलिक्यूल्स के साथ ट्रीट करवाई जाती है तो वाटर में पॉजिटिव हाइड्रोजन भी है और नेगेटिव हाइड्रोक्सिल भी है। तो कैल्शियम जो है ये पॉजिटिव ग्रुप होता है, तो ये लिहाजा वाटर के नेगेटिव एंड्स को अपने साथ कैप्चर करेगा तो कैल्शियम हाइड्रोक्सिल को लेकर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनाएगा बेस और पीछे जब ये बॉन्ड ब्रेक हो जाता है इस कार्बन का कैल्शियम के साथ और नीचे वाला कार्बन का भी कैल्शियम के साथ, तो इन दोनों के पास कमी हो जाती है एक एटम की, और उस कमी को पूरा करने के लिए कौन आ जाएगा, हाइड्रोजन अटैच हो जाएगी इनके साथ, और हाइड्रोजन अटैच होने से आपके पास जो स्ट्रक्चर बनेगा A C triple bond C H, जो कि एक ट्रिपल बॉन्ड स्ट्रक्चर है और lowest member of alkyne class है, जिसे हम इथाइन कहेंगे। तो इस तरह इंडस्ट्रियली कमर्शियल लेवल पर इथाइन की प्रोडक्शन की जाती है। आपसे वो क्वेश्चन पूछ सकता है कि how ethyne आपके पास, या इसे एसिटाइलिन भी कहते हैं, is prepared on commercial scale, या वो इंडस्ट्रियल स्केल आपसे पूछे तो आपने उसमें ये प्रॉपर बताना है, पहले थ्योरी बतानी है, then आपने रिएक्शन लिखना है, तो ये आप फुलफिल करेंगे उस क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट को। अब हम जो है प्रेपरेशंस हमारी कंप्लीट हो गई हैं कि Alkynes को लेबोरेटरी और इंडस्ट्री के लिहाज से हमने प्रिपेयर कर लिया। अब हम मज़ीद कुछ फीचर्स आगे देखेंगे। फिजिकल प्रॉपर्टीज़, फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के हवाले से देखा जाए तो Alkynes की क्लास they are colourless, एक तो ये कलरलेस होते हैं, दूसरा ये ऑर्डरलेस होते हैं, एक्सेप्ट एसिटाइलिन के जो लोएस्ट मेंबर है जिसे आप इथाइन के नाम से जानते हैं, जिसका गार्लिक लाइक ओडोर होता है। ये ऑब्जेक्टिव के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, तो ये आपके पास एमसीक्यू आपको पता होना चाहिए। सेकंड जो फिजिकल प्रॉपर्टी है उसमें हम देखते हैं कि स्टेट क्या होती है तो मेंबर्स की, जो अल्काइन के मेंबर्स हैं, तो फर्स्ट थ्री मेंबर्स जिनमें इथाइन, प्रोपाइन और ब्यूटाइन आ जाते हैं, ये रूम टेम्परेचर पर गैसेस की हालत में पाए जाते हैं। इससे मजीद आगे चलें तो नेक्स्ट एट मेंबर्स जो कार्बन फाइव से लेकर कार्बन ट्वेल्व तक हैं, ये लिक्विड्स होते हैं, और इससे मजीद जो हायर मेंबर्स हैं Alkynes में वो सब सॉलिड्स हैं। तो ये इनकी फिजिकल स्टेट होगी। अब हम इनके कुछ थर्मोडायनामिक बिहेवियर की बात कर लेते हैं जिसका ताल्लुक इन टेम्परेचर के रिस्पेक्ट से है। तो तीसरी प्रॉपर्टी है कि जितने भी मेल्टिंग पॉइंट्स, बॉइलिंग पॉइंट्स और densities increase gradually with the increase in the molecular mass. जैसे जैसे चेन में मैस बढ़ता जाएगा उसी तरह उनका मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट और डेंसिटी के ये तमाम फैक्टर्स भी ग्रेजुअली इंक्रीज करेंगे। फोर्थ प्रॉपर्टी है इनकी नेचर के हवाले से कि ये नॉन पोलर होते हैं, पोलर नहीं होते, नॉन पोलर होते हैं, इसीलिए ये डिजोल्व हो जाएंगे readily in non polar solvents like ether, benzene and carbon tetrachloride. Solubility का प्रिंसिपल आप बखूबी जानते हैं कि लाइक डिजॉल्व्स लाइक, अगर कोई चीज़ पोलर है तो वो पोलर में इजीली हल होगी सॉल्वेंट्स के एतबार से, और अगर कोई नॉन पोलर है तो वो नॉन पोलर सॉल्वेंट्स में हल होना पसंद करेगी और इजीली डिजॉल्व हो सकती है। तो चूंकि ये नॉन पोलर हैं इसीलिए ये नॉन पोलर सॉल्वेंट्स में बआसानी हल हो जाते हैं। तो ये थी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ जिसमें आपने जो है फिजिकल पैरामीटर्स देखे स्टेट के हवाले से, थर्मोडायनामिक फीचर्स के हवाले से, सॉल्युबिलिटी के हवाले से। तो ये फिजिकल प्रॉपर्टीज़ आपके पास यहाँ पर ख़त्म होती हैं। अब हम बात करेंगे कि Alkynes की रिएक्टिविटी कैसी होती है। जैसे हर क्लास में हमने जनरल मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन पढ़े हैं अल्केन अल्कीन के एतबार से भी, और आप अल्काइन के एतबार से भी देख रहे हैं। फिर हमने क्या देखा था फिजिकल प्रॉपर्टीज़ को, फिर then हमारा तीसरा पॉइंट होता था रिएक्टिविटी के हवाले से।
तो Alkynes की रिएक्टिविटी की फिजिकल प्रॉपर्टीज को फिर then हमारा तीसरा पॉइंट होता था रिएक्टिविटी के हवाले से। तो Alkynes की रिएक्टिविटी की बात करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि Alkynes के अंदर जो कार्बन एटम्स होते हैं they are held together by triple bond. इसमें जो कार्बन और कार्बन के दरमियान जो बॉन्डिंग होती है वो होता है ट्रिपल बॉन्ड। अब ट्रिपल बॉन्ड में आपने पहले भी ये स्टडी किया प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर कि जब भी दो एटम के दरमियान पहला बॉन्ड डेवलप होता है वो सिग्मा बॉन्ड होता है। आफ्टर then अगर डबल या ट्रिपल डेवलप हो रहे हैं तो वो पाई बॉन्ड्स कहलाते हैं। और ये बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो एमसीक्यूज में भी पूछा जाता है। अगर आपके पास जैसे कि Alkynes के एतबार से अगर हम देखें तो कार्बन एटम्स एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं और ट्रिपल बॉन्ड की बदौलत जुड़े हुए हैं, तो इसमें हमारे पास एक सिग्मा बॉन्ड होगा और दो पाई बॉन्ड्स होंगे। तो electron density between the carbon atoms is very high. तो इतनी रिच इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है दो कार्बन एटम्स के दरमियान ट्रिपल बॉन्ड की सूरत में, तो उसके नतीजे में होता क्या है, which draws atoms very close to each other. तो वो एटम्स को खींच के रखती है तो वो करीब रहेंगे। फिर क्या होगा इससे कि electrons in triple bond are therefore less expose, तो ये एटमॉस्फेयर में ज्यादा एक्सपोज नहीं हो पाएंगे। जैसे कि अल्कीन्स की सूरत में आप देखते थे कि उनके इलेक्ट्रॉन्स जो है हाईली एक्सपोज होते थे। तो अगर कोई चीज हाईली एक्सपोज होगी इलेक्ट्रॉन्स तो वो जल्दी से रिएक्शन करेंगे, वो रिएक्टिव होंगे, जैसे कि आपने अल्कीन की क्लास में देखा। लेकिन Alkynes की सूरत हाल में ऐसा नहीं होता, क्योंकि इनके अंदर जो है कार्बन एटम्स की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इतनी रिच है कि वो एटम्स को खींच के रखे हुए हैं, तो आपके इलेक्ट्रॉन्स एक्सपोज नहीं होंगे, लेस एक्सपोज होंगे। तो उससे क्या होगा, they are less reactive toward electrophilic reagents. तो इनका बिहेवियर इलेक्ट्रोफिलिक रिएजेंट्स की तरफ कम होगा, कम रिएक्टिव होंगे, ये कम रिएक्शन शो करेंगे किसी भी इलेक्ट्रोफिलिक रिएजेंट की तरफ। अब इलेक्ट्रोफिलिक रिएजेंट के हवाले से अगर आपने अल्कीन में देखा था तो अल्कीन में हमने बात की थी कि Alkynes ये इनकी तरफ ज्यादा रिएक्शन शो करते हैं और वो electrophilic addition reactions most commonly करते हैं। अब ये इलेक्ट्रोफिलिक क्या है, हमने इन डिटेल भी बात की थी कि इलेक्ट्रोफिलिक रिएजेंट्स क्या होते हैं। ऐसे reagents which are in search of electron, electrophile कहते हैं इलेक्ट्रॉन लविंग को। तो जो रिएजेंट्स इलेक्ट्रॉन की तलाश में होते हैं, उसकी सर्च में होते हैं, उन्हें इलेक्ट्रोफिलिक रिएजेंट्स कहते हैं। क्योंकि Alkynes के अंदर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इतनी एक्सपोज नहीं है तो इन रिएजेंट्स का इन पर अटैक आसानी से नहीं हो पाता बनिस्बत आपके अल्कीन की क्लास के। तो ये रिएक्टिविटी का एक शॉर्ट सा टर्म था। अब हमने एक अल्काइन का एक ये स्केच देखा था जब हम हाइब्रिडाइजेशन का टॉपिक स्टडी कर रहे थे कि इस तरह से हाइड्रोजन, कार्बन और कार्बन ये सिंगल बॉन्ड सिग्मा बॉन्ड्स को रिफ्लेक्ट कर रहा है और ऊपर वाले ये जो ब्लू और पर्पल में जो आपके पास लोब्स हैं ये पाई बॉन्ड्स को रिफ्लेक्ट कर रहे हैं। ट्रिपल बॉन्ड है तो डेफिनेटली इसके अंदर दो पाई बॉन्ड्स मौजूद हैं और पाई बॉन्ड की वजह से कार्बन कार्बन के दरमियान ये जो ट्रिपल बॉन्ड है वो बॉन्ड लेंथ को शॉर्टर करता है। अब शॉर्टर बॉन्ड लेंथ की वजह से आपके जो पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है वो ज़्यादा एक्सपोज नहीं हो पाती, लेस एक्सपोज होती है और जब ये लेस एक्सपोज होंगे इलेक्ट्रॉन्स, पाई इलेक्ट्रॉन्स, तो वो लेस रिएक्टिव होंगे टुवर्ड्स एनी इलेक्ट्रोफिलिक रिएजेंट्स, तो उनका रिएक्शन आसानी से नहीं होगा। इसीलिए हम अगर एतबार से देखें कि रिएक्टिविटी के ऑर्डर में ये कैसे कहाँ प्लेस करते हैं, तो आपके पास अल्कीन ज़्यादा रिएक्टिव होंगे और Alkynes उससे कम रिएक्टिव होंगे। तो उसकी वजह भी शॉर्टनिंग ऑफ बॉन्ड है और हाई रिच इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है जो कार्बन और कार्बन के दरमियान ट्रिपल बॉन्ड की सूरत में होती है और वो एक्सपोज नहीं हो पाते। तो ये थी रिएक्टिविटी, जिस पर शॉर्ट क्वेश्चन पूछ सकते हैं वो आपसे कि रिएक्टिविटी के बारे में नोट लिखें या एक्सप्लेन करें कि Alkynes लीस्ट रिएक्टिव क्यों हैं टुवर्ड्स इलेक्ट्रोफिलिक रिएजेंट्स, तो आप उसमें इन डिटेल बताएंगे। अब मज़ीद हमने जो है आज इस प्रेपरेशन को कवर किया, फिर हमने उसमें जो है प्रॉपर्टीज़ देखी और प्रॉपर्टीज़ के बाद हमने रिएक्टिविटी पर बात की Alkynes की क्लास की। अब हम कुछ एक्सरसाइज से रेलेवेंट एक क्वेश्चन स्टडी करेंगे। Question number 15, show by means of a chemical equation how the following cycle of changes may be affected. अब ये आपको साइकिल दिया गया है और वो इन अदर वर्ड्स आपसे कन्वर्जन मांग रहा है, सिर्फ स्टाइल चेंज कर दिया है क्वेश्चन की सूरत हाल में। तो उसमें डिमांड क्या है, वो कहता है कि ईथेन से आपने इथीन में जाना है, फिर इथीन से आपने इथाइन में जाना है और इथाइन से वापस आपने इथेन में भी जाना है। अगर इस पूरे साइकिल को देखा जाए तो इसमें तीन बातें पूछी जा रही हैं। पहली कि आप किस तरह इथेन से इथीन में जाएंगे, पहला टास्क। दूसरा टास्क है कि इथीन से आपने इथाइन में चले जाना है और तीसरा टास्क है कि आपने इथाइन से इथेन में जाना है। हम वन बाय वन हर टास्क को देखेंगे कि कैसे और कौन से प्रोसेस के थ्रू ये काम होगा। इसके अंदर प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर हमने इन डिटेल बात की थी कि किस तरह से हम सेम कार्बन्स के साथ एक बॉन्ड से अगले बॉन्ड में शिफ्ट हो सकते हैं, मज़ीद इजाफा कर सकते हैं बॉन्डिंग के अंदर। तो वही रूल्स दोबारा यहाँ पर अप्लाई होंगे। Let's see कि पहला टास्क देखते हैं कि जब आपने इथेन से इथीन में जाना है तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा। आप फर्स्ट केस अलग कर लें। इथेन से इथीन में जाने का मतलब है कि सबसे पहले अगर आप सोचें कि तो क्लास आपके पास चेंज हो रही है सिर्फ बॉन्ड के हवाले से, कार्बन नंबर में कोई तब्दीली नहीं है। तो हमारा टास्क यहाँ पर क्या है कि conversion from double bond to triple bond with same carbon, carbon में कोई तब्दीली नहीं करनी। तो उसके लिए हमने एक रूल पढ़ा था प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर कि जब आपने जो है डबल सिंगल से डबल बॉन्ड या डबल से ट्रिपल बॉन्ड में जाना हो और सेम नंबर ऑफ कार्बन्स हो तो आप दो प्रोसेसेस अडॉप्ट करते हैं। पहले आप अपने कंपाउंड की हैलोजनेशन करवाते हैं, फिर आप डीहाइड्रोहेलोजनेशन करवाते हैं। तो उससे डीहाइड्रोहेलोजनेशन एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें बॉन्ड डेवलप हो जाता है, तो ये आप आसानी से कर सकते हैं। अब लाइक उसने आपको स्टार्टिंग मटेरियल क्या दिया है, इथेन। आप इथेन शो करेंगे C H three single bond C H three. अब हेलोजिनेशन करवानी है तो हमारे पास दो ही ऑप्शन है, या तो क्लोरीन डाल लें या ब्रोमीन डाल लें। हमने क्लोरीन ऐड की है। कंडीशन क्या है इसकी कि आप अल्केन की हेलोजिनेशन कर रहे हैं तो डेफिनेटली सनलाइट का इस्तेमाल होगा। जब सनलाइट का इस्तेमाल होगा तो इसमें आपके पास जो है फर्दर इसको अगर कन्वर्ट करें तो ये सी एच थ्री ये रिप्लेसमेंट का अमल होता है जिसमें एक हाइड्रोजन निकल जाती है क्लोरीन के साथ और क्या बनाती है ए सी एल। और पीछे जो आपके पास प्रोडक्ट आती है C H three C H two C L, जो आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये अल्काइल हैलाइड बन गया, यानी हेलोजिनेशन होगी हमारे अल्केन ये ए सी एल। और पीछे जो आपके पास प्रोडक्ट आती है C H three C H two C L, जो आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये अल्काइल हैलाइड बन गया, यानी हेलोजिनेशन होगी हमारे अल्केन की। पहला स्टेप हमने कर लिया, हम हेलोजन अपने सिस्टम में ले आए। सेकेंड स्टेप में हम क्या करेंगे, इसी जो आपके पास कंपाउंड है जो हमारी प्रोडक्ट में आया है, इसको हम नीचे दोबारा लेंगे और इसमें जहां पर फंक्शनल ग्रुप क्लोरो अटैच है उस कार्बन को अल्फा और उसके साथ वाली को बीटा कहा जाता है। इन डिटेल हमने ये प्रोसेस पढ़ा हुआ है। तो इसमें आपके पास हम अल्कोहलिक के एच का की एडिशन करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि हमें डीहाइड्रोहेलोजनेशन करवानी है। और ये डीहाइड्रोहेलोजनेशन हमें क्यों करवानी है? क्योंकि हमें आ, सिंगल की बजाय डबल बॉन्ड चाहिए अपने स्ट्रक्चर में। तो वो आ, इसी सूरत में मुमकिन है कि जब हम हेलोजिनेशन करें then dehydrohalogenation करें। तो अब क्या होगा कि आपके पास इस कार्बन से ये क्लोरो ग्रुप निकलेगा और ये पोटेशियम पॉजिटिव ग्रुप के साथ, क्योंकि ये नेगेटिव है, केसीएल बनाएगा। और इसी तरह जो दूसरी कार्बन है इसके साथ एडजेसेंट, उधर से बीटा जो हाइड्रोजन रिमूव होगी वो पॉजिटिव है चूंकि, और ये नेगेटिव हाइड्रोक्सिल के साथ मिलकर क्या बनाएगी फाइनली वाटर। तो इस दौरान क्योंकि इस कार्बन और इस कार्बन दोनों कार्बन ने अपना एक एक जो है एटम जो है एक ग्रुप जो है लूज किया है, तो इनके पास इलेक्ट्रॉन्स रह चुके हैं। अब वो कंबाइन करके ये एक बॉन्ड डेवलप कर लेते हैं जो जिसके नतीजे में हमारे पास स्ट्रक्चर आता है H two C double bond C H two, जिसे आप इथीन कहते हैं। इस तरह आपने दो प्रोसेसेस के अंदर बहुत ही आसानी के साथ सिंगल बॉन्ड से डबल बॉन्ड जनरेट किया। पहला प्रोसेस, पहला रिएक्शन हेलोजिनेशन को शो कर रहा है और दूसरा रिएक्शन डीहाइड्रोहेलोजनेशन को शो कर रहा है। तो इस तरह से आप कन्वर्जन बआसानी कर सकते हैं। ये तो पहला टास्क था, मुकम्मल हुआ। सेकंड टास्क देखते हैं जिसमें वो आपसे कह रहा है कि आपने इथीन और से इथाइन में जाना है। इथीन से इथाइन में जाने के लिए अगेन अगर आप कार्बन नंबर्स पर बात करेंगे तो वो तो सेम है, इसमें भी दो कार्बन, इसमें भी दो कार्बन, तो कार्बन नंबर में कोई तब्दीली हमें नहीं चाहिए। हमें जस्ट एक ही चीज चाहिए कि यहाँ डबल बॉन्ड है और यहाँ ट्रिपल बॉन्ड है, यानी conversion from double bond to triple bond with same carbons is required here. तो उसके लिए अगेन अब जैसे कि प्रीवियसली आपने डिटेल में पढ़ा कि क्या करना पड़ेगा, हमें सिंपल एक काम करना है, हेलोजिनेशन करनी है।
Then dehydrohalogenation करनी है। अब अल्कीन की हेलोजिनेशन थोड़े डिफरेंट फॉर्म में प्रोसीड होती है। अल्कीन की हेलोजिनेशन अगर करें, इथीन को अगर आप शो करें तो H two C double bond C H two हम इसमें मेंशन करेंगे इथीन, और इसमें आप क्लोरीन या ब्रोमीन में से कुछ भी ऐड कर लें और इस कंडीशन के साथ ये non polar solvent C C L four की कंडीशन में ये काम करेगा। सनलाइट यहाँ से आप रिमूव कर दीजिएगा, आप यहाँ पे सी सी एल फोर को मेंशन करेंगे। और ये होता क्या है कि डबल बॉन्ड है तो डबल बॉन्ड में एडिशन होती है, बॉन्ड एक टूटेगा और ये इनकमिंग जो क्लोरो ग्रुप है, जो दो क्लोरीन के एटम्स हैं, एक आपके पास इस राइट वाली कार्बन के पास चला जाएगा और दूसरा लेफ्ट वाली कार्बन के साथ अटैच हो जाएगा। यानी अल्केन और अल्कीन की हेलोजिनेशन में फर्क होता है। अल्केन की हेलोजिनेशन के अंदर आपने सब्सटीट्यूशन देखी थी कि एक ग्रुप निकला और दूसरे ने उसकी जगह ले ली, लेकिन अल्कीन की सूरत हाल में ऐसा नहीं होता। एडिशन की पॉलिसी अडॉप्ट होती है, बॉन्ड ब्रेक होता है और दोनों एडजेसेंट कार्बन्स को इनकमिंग क्लोरो या ब्रोमो ग्रुप्स मिल जाते हैं। अब जब दोनों कार्बन्स पर ये आकर अटैच होंगे तो इसे हम विसिनल कंपाउंड कहेंगे। ये विसिनल डाइहेलाइड है। अब विसिनल डाइहेलाइड को नेक्स्ट स्टेप में आप दोबारा लेकर आएंगे और इसके साथ वही सेम जो है मेथोडोलॉजी अडॉप्ट की जाएगी कि डीहाइड्रोहेलोजनेशन का प्रोसेस होगा। अगेन डीहाइड्रोहेलोजनेशन क्या है कि आपके पास the process of removal of hydrogen and halogen from adjacent carbon atoms. तो उसकी कंडीशन क्या होती है कि आपने KOH add करना होता है in the presence of alcohol. अब ये कंडीशन में आप टू देख रहे हैं कि हमें दो मॉलिक्यूल्स का इस्तेमाल करना पड़ रहा है क्योंकि यहाँ पर दो हेलोजन के ग्रुप्स हैं जो वन बाय वन करके रिमूव होंगे और इनके रिमूवल के लिए दो दफ़ा आपको मॉलिक्यूल्स को ऐड करना पड़ेगा। और इसमें भी सेम कैसे आ, काम होगा कि ये आपके पास जो कार्बन है राइट वाली कार्बन, इसके साथ जो क्लोरो ग्रुप है पहले स्टेप में ये रिमूव होगा और इसके साथ जो एडजेसेंट कार्बन है उसका हाइड्रोजन रिमूव होगा। तो एक तरफ से हाइड्रोजन इस OH को लेकर आपके पास एक पानी का मॉलिक्यूल बनाएगा और ये पोटेशियम का एक मॉलिक्यूल आपके पास एक एटम इस क्लोरो ग्रुप को लेकर KCl का एक मॉलिक्यूल जनरेट करेगा। इसी तरह अगले स्टेप में जब दूसरा जो मॉलिक्यूल काम करेगा तो वो सेकंड क्लोरो ग्रुप उतरेगा और पहली वाली कार्बन से हाइड्रोजन का ग्रुप रिमूव होगा और वही हाइड्रोजन OH के साथ कंबाइन करके वाटर बनाएगी। इस तरह total two molecules of water generate होंगे और जो ये Cl का ग्रुप रिमूव होगा यहाँ से वो सेकंड आपके एटम ऑफ पोटेशियम को लेकर KCl का सेकंड मॉलिक्यूल जनरेट करता है। तो ओवरऑल आपके पास इस तरह से दो KCl और दो आपके पास वाटर के मॉलिक्यूल सिस्टम में जनरेट हो जाते हैं। अब इसके नतीजे में क्या हुआ कि चूंकि दो दफ़ा आपके पास कार्बन्स ने अपने अपने ग्रुप्स को रिमूव किया है टू स्टेप्स के अंदर, यानी दो दो दफ़ा कार्बन्स के पास लॉस ऑफ ग्रुप हुआ है, तो उसके नतीजे में दो आपके पास मजीद बॉन्ड्स डेवलप हो जाते हैं। एक बॉन्ड जब एक हाइड्रोजन और एक Cl निकलेगा तब डेवलप होगा और दूसरा बॉन्ड तब डेवलप होगा जब सेकंड मॉलिक्यूल ऑफ हाइड्रोजन और हेलोजन रिमूव होंगे। तो Alkynes की सूरत में आपके पास क्या होता है कि डीहाइड्रोहेलोजनेशन टू टाइम्स की जाती है, जबकि अगर आपने अल्कीन बनानी हो तो डीहाइड्रोहेलोजनेशन का अमल सिर्फ एक दफ़ा किया जाता है, क्योंकि हमें एक ही बॉन्ड अजाफी बॉन्ड अजाफी चाहिए होता है। तो इस तरह से ये जो A C triple bond C H का आपके पास मॉलिक्यूल जनरेट हुआ है, this is called ethyne. तो बाय सिंपल वे आपने इथीन से इथाइन बना लिया और सेकेंड टास्क कंप्लीट कर लिया। ये जो चीज़ें हैं ये जस्ट आपकी ईज के लिए बताई जा रही हैं, आपने जस्ट इन चीज़ों को मेंशन करना है इनिशियल और फाइनल प्रोडक्ट्स के नाम के साथ। अब हम देखेंगे एक लास्ट में जो हमारा एक लास्ट टास्क रह गया जिसमें वो कह रहा है कि इथाइन से आपने चले जाना है इथेन में। अगर आप इस पर गौर करें तो अगेन कार्बन के एतबार से देखा जाए तो इस इथाइन में भी दो कार्बन होती हैं और इथेन में भी दो कार्बन होती हैं, जबकि बॉन्डिंग के हवाले से बात की जाए तो इसमें इथाइन के अंदर ट्रिपल बॉन्ड है और इथेन के अंदर सिंगल बॉन्ड है। अब ये चीज आपके लिए थोड़ी डिफरेंट है कि आपने ट्रिपल बॉन्ड से सिंगल बॉन्ड में जाना है, तो उसके लिए क्या करना है, अभी तक आपको प्रीवियसली मैंने जो कन्वर्जन्स बताई उसमें आपने सिंगल से डबल और डबल से ट्रिपल में कन्वर्जन आपने सीखी और सेम कार्बन्स के साथ सीखी और उसमें दो ही प्रोसेस को अडॉप्ट किया, एक आपके पास हेलोजिनेशन और दूसरा डीहाइड्रोहेलोजनेशन। लेकिन अब जो यहाँ पर मामला है वो रिवर्स हो गया है कि आपने ट्रिपल बॉन्ड से अगर डबल बॉन्ड में जाना हो और अगर डबल से सिंगल में जाना हो तो क्या करना होगा, और कार्बन नंबर सेम हो तो simple process Sabatier Sandon reaction, catalytic hydrogenation, simple hydrogenation, ये प्रोसेस की टेक्निक आपने सबसे पहले रिएक्शन में पढ़ी थी चैप्टर एट के स्टार्ट में। तो आप इसको सिंपली फॉलो करेंगे और जब जब आपको ये रिक्वायरमेंट होगी आप हाइड्रोजन ऐड करके बॉन्ड को ट्रिपल से डबल और डबल से सिंगल में कन्वर्ट कर सकते हैं। लाइक उसने हमें इथाइन दिया है तो हम इथाइन का स्ट्रक्चर शो करेंगे, क्योंकि हमें इसे डबल ट्रिपल से सिंगल में लेके जाना है तो हम एक दफ़ा हाइड्रोजनेशन से काम नहीं आ, हासिल कर पाएंगे, हमें दो दफ़ा हाइड्रोजनेशन करनी है क्योंकि कन्वर्जन है तो आप एक ही स्टेप में डबल मॉलिक्यूल्स ऐड करके डायरेक्ट प्रोडक्ट बनाकर दिखा सकते हैं। तो ये इथाइन है। हाइड्रोजनेशन का वे क्या होता है कि आप हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल ऐड करते हैं, क्योंकि दो दफ़ा करवानी है तो हमें टू मॉलिक्यूल्स ऐड करने पड़े, एक एक बॉन्ड के लिए, दूसरा दूसरे बॉन्ड के लिए। कंडीशन क्या है कैटलिस्ट की, निकल कैटलिस्ट का इस्तेमाल होता है, 200 से 300 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर रिक्वायर्ड होता है और ये आपके पास एक हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल जब एक बॉन्ड तोड़ेगा तो दोनों कार्बन के पास चला जाएगा और जब दूसरा तोड़ेगा तो ये भी बाकी दोनों कार्बन के पास जाकर ऐड होगा। इस तरह से ये ट्रिपल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट हो जाता है और इसको हम कहते हैं जो कि C H three single bond C H three है, ईथेन। इस तरह आप सिंपली इथाइन से इथेन में जा सकते हैं और प्रोसेस क्या अडॉप्ट होगा अगर सेम कार्बन हैं तो हाइड्रोजनेशन का अमल। तो this is all about for today regarding conversions. Written practice कीजिए और खुश रहिए। Best of luck.